आज हम केविल दो मिनिट में बहुती बढ़ियासा आपके मोड को तरो ताजा करने वाला रिफ्रेशिंग ड्रिंग बनाएंगे स्टार फ्रूट शॉट्स इस बढ़ियासी रिफ्रेशिंग ड्रिंग को बनाने के लिए हमें लगबक पांच पीसे स्टार फ्रूट के लगेगे तो इसे इस तरीके से कट कर लीजिए तो जैसा कि आप शेप्स देख रहे हैं ये स्टार शेप्स में है इसी के कारण में इसका नाम स्टार फ्रूट है सो बस इसे ब्लेंडर जार में आपको डाल देना है साथी में आपको इसमें लगबक आदा कप पूदीने के पत्ते डाल देने है और बस इसका एक बड़िया सा फाइन पेस्ट बना लेना है बिना पानी का इस्तमाल करते हुए तो हमारा मिक्स्चुर कुछ इस तरीके से दिखाई देगा ये काफी थिक है तो बस इसमें बाकी के इंग्रीडिन्स हम फटाफट आड़ कर लेते हैं तो उसी को आड़ करने से पहले हम एक बड़ी सी छनी लेगे और पहले इस मिक्स्चुर को अच्छे से छान लेगे ताकि जो बीच बीच में अगर स्टार फूर्ट के दाने हो तो वो मुमें ना आए सुबच कुछ इस तरीके से उसका पूरा जूस हमें एक्स्ट्राक कर लेना है अब वही पानी को दुबारा हमें ब्लेंडर जार में ले लेने और बाकी के इंग्रीडिन्स आड़ कर देने है इसमें कुछ पत्ते पूदीने के जाएगे इसी में लगबक स्वाद अनुसार काला नमक और सफेद नमक जाएगा इससे स्वाद बहुत ही उभर के आता है साथी में एक टेबिल स्पून जितना, पीसी हुई चीनी, एक छोटा चम्मज, लाल मिर्ची पाउडर और कुछ बरफ के तुगडे अब बस इसे इस तरीके से शेक कर लीजे अगर आपके पास कोई शेकर हो तो आप उसमें भी बना सकते मेरे पास नहीं था तो मैंने ब्लेंडर जार में ही करना प्रिफर किया अब इस तरीके से छोटे-छोटे शॉट्स के ग्लास लेते हुए आइस क्यूब डालते हुए इसे रिफिल कर दीजे और बढ़िया से इसे एंजॉय कीजिए आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी और इसी तरीके के इंट्रेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्यू फर वाचिंग